वेलकम टो मॉनिका स्टेशन मश्रूम के बहुत सारे हेल्ख मेंफिट्स होते हैं ये विटामिन बी और विटामिन दी से रीच होता है और ये लो फैट होता है आज हम हेल्दी क्रीमनी मश्रूम सूप बनाएगे इसके लिए हमें चाहिए एक कटे हुए मश्रूम वन टी स्पून बटर तीन चार कलियां लसुन की बरीक कटी हुई एक मीडियम साइज का प्याज कटा हुआ एक कप दूर टू टी स्पून फ्रेश क्रीम एक कप पानी नमक काली मिर्ज आईए हम बनाना शुरू करते हैं कैस आउन करेंगे बटर डालेंगे और साथ ही थोड़ा सा रेशी गी डालेंगे बहुत थोड़ा सा ताकि हमारा मक्थन न जले लखन डालेंगे और इसको सौत्ते करेंगे अब हम इसमें प्याई डालेंगे लो फ्लेम पर इसे मनाएंगे प्याज सोफ्ट होने पर हम इसमें मशरूम डालकर इससे खोड़ी है पांसाथ मिनट के लिए कुप करेंगे अब हम इसको ठक देंगे देखते हैं कैसा बन रहा है दो दिन मिनट और पकाएंगे पांचे मिनट पकाने के बाद मशरूम सोफ्ट हो गए हैं अब हम इसमें नमक और काली मिर्च डाल लेंगे नमक कम ही डाल लें क्योंकि इस सूप में ज्यादा नमक अच्छा नहीं लगता थोड़ी सी काली मिर्च डाल लेंगे एक कप पानी डालकर फिर से ढखकर उबाल आने तक पकाएंगे दो तिन बॉयल आने पर हम गैस बंद कर लेंगे और थोड़े से मशरूम हम अलग से निकाल लेंगे और बाकी हम थोड़ा ठंडा करके मिक्सी में इनको ब्लेंड करेंगे हमने इसको मिक्सी में ब्लेंड कर लिया है अब इसे दुबारा से उसी बरतन में डाल लेंगे और दूद भी डाल देंगे और जो हमने अलग से मशरूम निकाल कर रखे थे वह भी इसमें डाल देंगे अब हम इसमें 2-3 बॉयल आने देंगे एक बार नमक भी चेक कर लेते हैं नमक भी ठीक है हमारा सूप त्यार है गैस बंद करेंगे अब हम इसके उपर थोड़ी सी क्रीम डाल लेंगे और थोड़ी सी काली मिट टाल और हमारा हेल्दी क्रीमी मश्रूम सोप टैड़ी है अगर आपको ये रेस्पी अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें